नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel jenny education पे। मैं हूं आपका होस्ट pharmacist vikas. दोस्तों, क्या आपके भी शरीर में खुजली होने लगती है? हाथ में, पैर में, पूरे शरीर में खुजली होने लगती है और दवाइयां खाने के बाद में भी वो खुजली ठीक नहीं होती है। कई बार आप मेडिकल स्टोर से दवाई लेते हो, जब दवाई खाते हो तो खुजली ठीक रहती है, लेकिन जैसे ही दवाई छोड़ते हो खुजली वापस होने लगती है। और कई बार तो ऐसा होता है कि पूरे शरीर में खुजली होने लगती है, स्किन पर रैश हो जाते हैं, दाने बनने लगते हैं, पैच हो जाते हैं और साथ ही साथ लालिमा हो जाती है। इसी के साथ में खुजली होने लगती है और नाक से पानी आने लगता है, छींके आने लगती है, बंद नाक या नाक से बार बार पानी बहता है, आंखों से पानी आता है। तो इन सारी खुजली की समस्याओं को खत्म करने के लिए आज ऐसी टैबलेट के बारे में बात करेंगे, पावरफुल टैबलेट के बारे में, जिसका उपयोग करते ये जो सारी एलर्जी की समस्या है वो खत्म हो जाएगी। एलर्जी के इलाज में दोस्तों बहुत सारी दवाइयाँ होती है, लेकिन आप क्या करते हो, डायरेक्ट डॉक्टर के पास नहीं जाते हो, पहले आप मेडिकल स्टोर पर जाते हो और वहां से दवाई ले लेते हो और वहां पर आपको जेनरिक या ब्रांडेड कोई सी भी दवाई दे दी जाती है। जैसी दवाई खाते हो एलर्जी जो है वो ठीक हो जाती है, लेकिन जैसे ही छोड़ते हो एलर्जी वापस होने लगती है। तो आज वीडियो में हम दो टैबलेट के बारे में बात करेंगे जो कि बहुत ज्यादा यूज भी होती है और काफी अच्छा रिजल्ट भी इसका मिलता है। दो दवाइयों में हम बात करेंगे जिसमें जो कि टैबलेट है बिलाजॉय टैबलेट और सेफसेट टैबलेट, दोनों ही टैलेंट इंडिया की Medicine है। और इसके अंदर हम बात करें कॉम्पोजिशन की, तो इसके अंदर जो बिलाजॉय है उसमें बिलास्टिन होता है और सेफसेट के अंदर लिवोसिट्रिजिन होता है। दोनों दवाइयों का काफी अच्छा रिजल्ट आता है और ये एलर्जी के इलाज में काम आती है। तो इस वीडियो में हम पूरी डिटेल से जानेंगे कौन कौन सी बीमारियों में ये टैबलेट यूज की जाती है, किन लोगों को ये टैबलेट खानी चाहिए, कौन सी कंडीशन में यूज होती है, इसके साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं, कितनी डोज में कितनी मात्रा में खानी है, कैसे खानी है, कितने दिन तक खानी है, सारा कुछ आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। सो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखेगा, बहुत अच्छी जानकारी आपको मिलेगी। साथ ही दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं तो आप हमसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर मैसेज करके जेनी एजुकेशन के नाम से अकाउंट मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं दोनों टैबलेट के बारे में, बिलाजॉय टैबलेट और सेफसेट टैबलेट के बारे में। अगर हम बात करें इसकी कंपनी के बारे में तो ये टैलेंट इंडिया कंपनी की ब्रांडेड Medicine है। और इसके अंदर कंपोजिशन की बात करें भाई क्या कंपोजिशन इसके अंदर होता है, तो बिलाजॉय के अंदर होता है बिलास्टिन और सेफसेट के अंदर होता है लिवोसिट्रिजिन। दोनों ही दवाइयां एलर्जी के इलाज में काम आती है। एंटी हिस्टामिन क्लास की दवाइयां है जो कि एलर्जी के इलाज में काम आने वाली दवाइयां है। बात करते हैं किन लोगों को ये खानी चाहिए, किस कंडीशन में ये यूज होती है, तो ये एलर्जी के इलाज में यूज होती है जब भी आपके शरीर में एलर्जी हो जाती है तो एलर्जी को ये रोकती है। जैसे कि allergic Rhinitis हो जाता है। allergic Rhinitis में आपके नाक बंद हो जाते हैं, नाक से पानी आने लगता है कभी कभी, और इसी के साथ में छींकें आने लगती है, आंखों से पानी आने लगता है, सर्दी जुकाम जैसे लक्षण देखने को मिलते हैं, तो उस दौरान ये टैबलेट यूज़ की जाती है। इसके अलावा कई बार स्किन पर खुजली होने लगती है और खुजली जो है वो किसी बीमारी की वजह से भी हो सकती है, जैसे कि हर्पीज के दौरान ये होती है, चिकन पॉक्स के दौरान होती है, तो उस खुजली को रोकने के लिए भी ये टैबलेट काम आती है। इसके अलावा जनरली आपने देखा होगा urticaria हो जाता है, जिसमें कुछ टाइम तक खुजली चलती है या फिर लंबे टाइम तक खुजली चलती रहती है, स्किन पर पैच बनने लगते हैं, रेडनेस हो जाती है, तो उस खुजली को रोकने के लिए जिसको urticaria कहा जाता है उसके लिए भी ये टैबलेट यूज़ की जाती है।
इसके अलावा इस टैबलेट का उपयोग कब करते हैं? जब आपको अस्थमा हो जाता है, एलर्जी की वजह से अस्थमा हो रहा है तब यूज़ करेंगे, या मौसम चेंज होने की वजह से अस्थमा हो रहा है तब यूज़ करेंगे। इसके अलावा इस टैबलेट का उपयोग जब भी आपको कफ आने लगता है, सूखी खांसी होने लगती है एलर्जी की वजह से, तो उस दौरान ये टैबलेट यूज़ की जाती है। इसके अलावा दोस्तों इसका उपयोग सिनोसाइटिस के ट्रीटमेंट में होता है। जब भी आपके नाक के आसपास दर्द होने लगता है तो उस दौरान ये टैबलेट यूज़ की जाती है। तो ऑल ओवर अगर हम बात करें तो अगर शरीर में एलर्जिक रिएक्शन या एलर्जी जैसी कंडीशन आपको देखने को मिल रही है, चाहे वो किसी भी प्रकार की एलर्जी हो, उसमें अगर आपके स्किन पर खुजली होने लगती है, नाक से पानी आ रहा है, छींकें आ रही है, सर्दी जुकाम जैसे लक्षण देखने को मिल रहे हैं, तो उस दौरान ये टैबलेट यूज़ की जाती है। आगे हम बात करेंगे कौन सी टैबलेट कब खानी है, कौन सी टैबलेट आपको सुबह खानी है, कौन सी टैबलेट शाम को खानी है, कैसे खानी है, कब खानी है, कितने दिन तक खानी है, सारा कुछ आज इस वीडियो में हम जानेंगे। अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। इससे पहले दोस्तों आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में, भाई क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं इसकी वजह से। तो जब भी ये दोस्तों टैबलेट खाते हो तो कुछ ऐसे पेशेंट हैं जिनमें ये साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, ज़्यादातर पेशेंट में ये देखने को नहीं मिलते हैं। जैसे कि आपके सिर दर्द हो सकता है, डिजीनेस फील हो सकता है, चक्कर आने जैसी कंडीशन हो सकती है और किसी किसी पेशेंट को नींद भी आ सकती है, नींद आने जैसी कंडीशन होती है, ऊँघना जिसको कहा जाता है। इसके अलावा नोजिया, वॉमिटिंग हो सकती है, देखने में प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कि आपको जो विज़न है वो ब्लर हो सकता है। इसके अलावा ड्राई माउथ भी रह सकता है, मुंह में सूखापन रह सकता है, आपको प्यास ज़्यादा लगेगी। ये हो गए इसके कॉमन साइड इफेक्ट की बात कर दी हमने। अब बात करते हैं इसकी डोज के बारे में, इसको खाना कैसे है, कितने दिन तक खाना है और कैसे खाना है, कब खाना है। तो हमने बात की थी दो टैबलेट के बारे में, पहली है बिलाजॉय टैबलेट और दूसरी है सेफसिट टैबलेट। दोनों ही टैबलेट दोस्तों खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद में ली जा सकती है। तो बात करते हैं कौन सी टैबलेट सुबह खानी है और कौन सी टैबलेट शाम को खानी है। बिलाजॉय टैबलेट सुबह खानी होती है, आप खाना खाने के बाद भी खा सकते हो, खाना खाने से पहले भी खा सकते हो। तो ये बिलाजॉय टैबलेट सुबह खानी होती है एक ही बार, और शाम के टाइम में आपको सेफसिट टैबलेट खानी होती है, वो भी आप खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद में खा सकते हो। कितने दिन तक खानी है अगर हम इसकी बात करें तो ये पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड करता है, क्या स्थिति उसके साथ है, कौन सी बीमारी हो रही है, कितनी उसकी जो स्थिति है वो बिगड़ी हुई है, उस हिसाब से पेशेंट को ये जो दवाई है वो दी जाती है। तो अगर हम इसके ड्यूरेशन की बात करें भाई कितने दिन तक ये खाई जाती है, तो अगर allergic Rhinitis हो रहा है, छींकें आ रही है, नाक बंद है, नाक से पानी आ रहा है, आँख से पानी आ रहा है, खुजली हो रही है, तो उस दौरान ये जो टैबलेट है वो दो से तीन दिन तक खाने की सलाह दी जा सकती है। अगर urticaria की बात करें भाई इसमें urticaria में कितने दिन तक खानी होती है, तो urticaria में जो दवाई है वो एक महीने से ज़्यादा भी चल सकती है। तो इस प्रकार से इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। जब भी एलर्जी होती है, खुजली होती है शरीर में, तो बिलाजॉय और सेफसिट टैबलेट का यूज़ किया जाता है। इसके अलावा डॉक्टर अपने नॉलेज के अकॉर्डिंग और कोई भी दूसरी जो बीमारी है उसमें भी दे सकते हैं। सो आज इस वीडियो में हमने बात किया सेफसिट और बिलाजॉय टैबलेट के बारे में, जो कि एलर्जी के इलाज में काम आती है। I hope video आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाइएगा। ऐसे ही नई नई वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। धन्यवाद, मिलते हैं एक नई वीडियो में।